जब कभी कोई व्यक्ति डॉक्टर के पास जाता है और कमजोरी, ठकान, आलस जैसी समस्या को बताता है या फिर जिस किसी को भी रक्त की कमी होती रहती है तो डॉक्टर तुरंट उनको अनार के सेवन का सलाह लगभग सबसे पहले देते हैं। डॉक्टर ही नहीं घर के बुजूर्ग व अनार की। फूवी को जानने वाला इंसान भी अनार के सेवन की सलाह देता है क्योंकि अनार में वह सभी तत्व पाय जाते है जो स्वस्थ शरीर के लिए आवश्यक होता है। आयुर्वेद में तो इस फल को लगभग सो बीमारियों का एक दवाहे तक माना या उलेखित पाया जाता है। अनार के फाइदे एक अनार के लगातार रोजाना सेवन से शरीर की कमजोरी वा थकान जैसी समस्या से छुटकारा मिलता है। साथ ही साथ हाल से नहीं लगती वा मन में चंचलता, दिमाग में ताजगी बनी रहती है। दो किसी व्यक्ति को बीमारी की वज़े, बुर्खटना या अन्य कारणों से शरीर में रक्त की कमी हो गई या महसूस हो रही हो तो एक महीने तक लगा। तार दो अनार का सेवन आपके खूं की कमी पूरी तरह से दूर कर सकता है। पांच खाना खाने के बाद खटा धेका राना, सीने में जलन होती हो तो अनार के दानों से निकले जूस के बाद बचा भीये का वियर्थ खुजज में हलका नमक डाल कर खाए। शेहाव पर रहा हो या बबासीर की शिकायत हो तो भी अनार का रस फाइदे मंद होता है और बीज को सुखा कर पीसने के बाद तयार चूर्म को सौफ के चूर्म में मिलकर लेने पर बबासीर की समस्या से आराम मिलता है। ध्यान रहे की तेल मसाले वाले भोजन कुछ दिनों के लिए पूरी तरह छोड़ दे क्योंकि इसका सेवन करते रहने पर दवा का प्रभाव नहीं रह पाता। या फिर पेसाब में जलन जैसे समस्याओं से आराम पाने के लिए भी अनार का सेवन फाइदे मंद होता है। याओ जिल खोड़ पाता है। याओ याओ नहीं जलन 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 जलने भी तीर दीरव पाता है।